आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी कि co curricular सब्जेक्ट की परीक्षा देनी है, जिसका नाम है food nutrition and hygiene. ये प्रश्न पत्र की परीक्षा आप सभी बीए, बीएससी, बीकॉम के फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं तो आपको ये देनी ही देनी होती है, क्योंकि ये कंपलसरी सब्जेक्ट होता है, ठीक है। अगर आप इसे नहीं देंगे तो फेल माने जाएंगे। और ये जो पेपर है वो आप सभी का एमसीक्यू टाइप का होता है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो हम आप लोगों को उसी के बारे में बताने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। इस वीडियो में करीब करीब डेढ़ सौ से भी अधिक क्वेश्चन एंड आंसर इंक्लूडेड हैं विद पीडीएफ। पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये food nutrition and hygiene का पूरा का पूरा पेपर है। और ये जो food nutrition and hygiene मतलब कि सब्जेक्ट है, ये चार यूनिट में डिवाइड है। तो चार यूनिट से जुड़े आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे। देखिए चार यूनिट आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, ठीक है। फर्स्ट यूनिट से कुछ क्वेश्चन आएंगे, कुछ सेकंड से आएंगे, कुछ थर्ड से आएंगे, कुछ फोर्थ से आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो फर्स्ट यूनिट है उसका नाम है आहार एवं पोषण की अवधारणा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे फर्स्ट यूनिट यानी कि आहार एवं पोषण की अवधारणा से जुड़े करीब करीब डेढ़ सौ से अधिक प्रश्न एंड उत्तर के बारे में, ठीक है, एमसीक्यू टाइप वाले। बाकी नेक्स्ट दिन हमारे सेकेंड यूनिट होगा, फिर उसके नेक्स्ट दिन हमारा थर्ड होगा, फिर फिफ्थ होगा, सॉरी फोर्थ होगा, ठीक है, थर्ड के बाद फोर्थ होगा। इसी तरह हम स्टेप बाय स्टेप लेकर चलेंगे ताकि आपको भी आसानी होगी और आप समझ भी पाएँ आसान तरीके से। तो चलिए फर्स्ट यूनिट के क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक आहार नियोजन को प्रभावित यानी कि इम्पैक्ट डालता है या फिर इम्पैक्ट करता है, ठीक है। तो इनमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, जो सही होता है उसे आप लोगों को क्लिक करना होगा। आहार का मतलब क्या होता है? आहार का मतलब होता है खाना, ठीक है, जो हम खाते हैं, ठीक है। तो वो जो है वो नियोजन को किस प्रकार प्रभावित करता है? व्यवसाय में करता है, शारीरिक अवस्था में करता है, फिर उम्र में करता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, ठीक है, इसमें से जितने भी कारक दिए गए हैं वो सभी आहार नियोजन को प्रभावित करते हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे उम्र हो, चाहे शारीरिक अवस्था हो। इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल शरीर के तापक्रम को क्या करता है? नियंत्रित करता है, फिर ठंडा करता है या फिर गर्म करता है? यानी कि आपके जो जल होता है या आपकी जो बॉडी होता है उसके जो तापक्रम है या फिर आप लोग कह सकते हैं कि जो टेम्परेचर होता है उसको क्या करता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो क्या करता है, जल शरीर के टेम्परेचर को नियंत्रित करता है ताकि आप सही से कुछ भी कर सके और आपका नियंत्रण बना रहे। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, यदि आप वीडियो को एंड तक देखते हैं तो मैं आपको एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही कई बार लोगों के द्वारा, ठीक है, ये ट्रिक अपनाई गई है और हम आपको इस वीडियो में लास्ट में टिप्स एंड ट्रिक्स बताएंगे कि अगर आप कुछ क्वेश्चन की तैयारी यानी कि एक दो दिन की तैयारी करके गए हैं तो आप लोग परीक्षा में कैसे पास हो सकते हैं। वो ट्रिक और टिप्स बहुत ही पॉपुलर है और आपको नहीं मालूम होगी जहाँ तक, और मैं आपको बताऊंगा तो आपको सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है। तो पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसके बाद ट्रिक भी बताएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि किस आहार को संपूर्ण आहार कह सकते हैं, मतलब कि कौन से खाने को हम पूरा आहार कह सकते हैं, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ब नंबर, दूध को हम संपूर्ण आहार कह सकते हैं इन ऑप्शनों में से, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कुपोषण के कारण होने वाला रोग, कुपोषण यानी कि मान लीजिए कि आपको बराबर ठीक है पोषण नहीं मिल रहा, कुपोषण के कारण जो समस्याएँ हो जाती हैं वो कौन सी हैं, तो कुपोषण के कारण होने वाला जो रोग है वो है, ठीक है, क्वाशियोरकर और मेरस्मस, ठीक है, ये रोग होता है, ये हो जाता है, ठीक है, कुपोषण के कारण, ठीक है। तो कुपोषण का मतलब यही होता है कि मान लीजिए कि आपके शरीर में जितने भी मान लीजिए कि पोषण की आवश्यकता है, अगर उतना नहीं मिल रहा है तो उसको हम कुपोषण कहेंगे, ठीक है। मान लीजिए कि आपको भाई दाल चावल सब्जी ये सब आपको खाना है, ठीक है, ये आपका पोषण करता है। अगर आपको ये बराबर मात्रा में नहीं मिल पा रहा है तो उसको ही हम कुपोषण कहेंगे, ठीक है। यानी कि आपके जो शरीर की रिक्वायरमेंट है जिस भी पोषक तत्व की वो नहीं मिल पा रहा है तो उसे कुपोषण कहेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया दालों में सबसे अधिक क्या पाया जाता है, जो आप अरहर की दाल बहुत सारी दाल टाइप के खाते हैं तो उसमें सबसे अधिक क्या पाया जाता है इन ऑप्शनों में से आप सभी जानते भी होंगे, और सही उत्तर सी हो जाएगा प्रोटीन, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भोजन में ऊर्जा का साधन क्या है, यानी कि जो आप भोजन करते हैं उसमें जो ऊर्जा मिलती है वो किस चीज़ से मिलती है, ऊर्जा का साधन कौन सा है, कार्बोहाइड्रेट है, खनिज लवण है या फिर स्टार्च है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक, वो है कार्बोहाइड्रेट। भोजन में आपको ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट चावल में और भी आम तरीके के जो भोजन करते हैं आप लोग उसमें कार्बोहाइड्रेट रोटी में इसमें सब में पाया जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल होता है तो वह स्थिति क्या कहलाती है। जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुकूल होता है तो उस कंडीशन को, उस सिचुएशन को क्या कहते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। सही उत्तर क्या हो जाएगा, चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए, सुपोषण, ठीक है। अब सुपोषण आप लोग जानते भी होंगे क्या होता है, ठीक है, यानी कि जिस चीज़ की आपके शरीर की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, उसको हम कहेंगे सुपोषण। आपको बराबर मात्रा में कैल्शियम, विटामिन, ठीक है, जितने भी कैलोरी मिल रही है बराबर मात्रा में, तो उसको सुपोषण कहेंगे, ठीक है। अगला है कि पौष्टिक, ठीक है, पौष्टिक तत्व क्या है इन ऑप्शनों में से, तो जो पौष्टिक तत्व होता है, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। जो पौष्टिक तत्व है कार्बोहाइड्रेट एवं वसा भी है, प्रोटीन भी है और प्रोटीन एवं खनिज लवण भी है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है, क्योंकि ये सभी पौष्टिक तत्व हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आहार विज्ञान किसे कहते हैं, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे आहार विज्ञान हम कहते हैं, ठीक है, पाथ्यापाथ्य को। ये इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इग्नोर कर सकते हैं आप लोग, हालांकि क्वेश्चन है तो मैंने आपको उत्तर बता दिया, ठीक है। अगला कि 18वीं शताब्दी के अंत में किस वैज्ञानिक ने पोषण को एक विज्ञान के रूप में लोगों के सामने रखा, तो उस उस विद्वान का क्या नाम है, ठीक है, तो उनका नाम है, याद रखेंगे, उनका नाम है लेवोइजियर, ठीक है, क्या नाम है? लेवोइजियर, यानी कि सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि शरीर में पोषक तत्वों के क्या कार्य हैं? तो शरीर में पोषक तत्वों के जो कार्य है, शरीर में ऊर्जा प्रदान करना भी होता है, शरीर क्रियाओं को नियंत्रण बराबर रखना कि भाई गड़बड़ ना हो किसी की हेल्थ, और एकदम एकदम हेल्थ मतलब कि मीडियम नियंत्रित करता है, कंट्रोल, ठीक है, और शरीर की वृद्धि में सहायता करता है। भाई शरीर में पोषक तत्व का यही सब काम होता है कि आपकी जो शरीर उसकी वृद्धि करे और जिस हिसाब से आपका बॉडी है स्ट्रक्चर उस हिसाब से खान पीन की जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा इसका उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यह है कि स्वपोषण की पहचान क्या है? तो स्वपोषण की पहचान है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे आप सभी के एग्जाम के लिए। जिन छात्रों को राइट आंसर मालूम रहा करे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दी करें, ठीक है। तो इस प्रश्न का भी सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि सुपोषण की पहचान सुविकसित, ठीक है, शरीर पूर्ण विकसित एवं ठोस मांसपेशियां, शरीर का भार लंबाई एवं आयु के अनुसार, ठीक है, यानी कि जिस हिसाब से आपकी लंबा उम्र है उस हिसाब से आपकी लंबाई, जिस हिसाब से लंबाई उस हिसाब से आपकी आयु उम्र, ठीक है। तो कहने का मतलब ये सभी चीज़ें हैं सुपोषण की पहचान, इसलिए सही उत्तर हम सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन नंबर डी या फिर इनमें से सभी या फिर उपयुक्त में से सभी। ओके, अगला प्रश्न है कि कुपोषित शरीर की पहचान क्या है? तो कुपोषित शरीर की पहचान है कि आपकी आंखें जो होंगी धसी होंगी, पेट आपका बाहर निकला होगा, बोझा चेहरा होगा, यानी कि आप लोगों को मुरझाया हुआ चेहरा जिसको बोलते हैं, ठीक है, डिमोटिवेटेड। तो ये सब होते हैं कुपोषित शरीर की पहचान, ठीक है। आपका पेट बाहर निकला तो कुपोषित शरीर है, आपकी आंखें धसी जा रही हैं एकदम अंदर, तो ये सब क्या है? ये कुपोषित की पहचान है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। कुपोषण का कारण बताइए, तो भैया कुपोषण का जो कारण है वो है मिलावट, असमानता एवं अशिक्षा, खाद्य पदार्थ का अभाव। इनमें से सभी सही उत्तर होगा, क्योंकि इन सभी ये सब कुपोषण के कारण है। सही उत्तर डी नंबर होगा। अगला है कि दोषपूर्ण भोजन का प्रकार बताइए, तो दोषपूर्ण भोजन का जो प्रकार है वो है, ठीक है, असंयमित भोजन, ठीक है, गरिष्ठ भोजन, अनियमित भोजन, यानी कि असमय और आ, कुछ भी आप लोग मिक्सचर खा रहे हैं, तो ये सब है दोषपूर्ण भोजन के प्रकार, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया अनुचित परिस्थिति का प्रकार बताइए, ठीक है। तो अनुचित परिस्थिति का जो प्रकार है इन ऑप्शनों में से इसका सही उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य का आहार निर्धारित होता है, मनुष्य का आहार निर्धारित होता है समाज द्वारा, खाद्य उत्पादन द्वारा, प्रकृति द्वारा, इसलिए सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि संतुलित खाना खाने से फिर आहार ग्रहण करने से क्या होता है? प्रतिरोधक क्षमता का विकास होता है, बिल्कुल सही है, होता है। आवश्यक ऊर्जा मिलती है, बिल्कुल सही है। भूख शांत हो जाती है, बिल्कुल सही है। तो भैया ये सभी ऑप्शन सही है, इसलिए डी नंबर हो जाएगा कि भैया ये सभी हैं, तो उपरोक्त में से सभी। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है कि आहार की आवश्यकता, यानी कि जो खाना खाते हैं, आहार का मतलब खाना, ठीक है, आवश्यकता होती है नियमित तथा निरंतर रूप से, या फिर शरीर में कमजोरी आ जाने पर, शारीरिक श्रम करने के पश्चात, या फिर कभी-कभी। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा, ठीक है, नियमित तथा निरंतर रूप से आहार की आवश्यकता है, नियमित करें और निरंतर रूप से करते रहें, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आहार नियोजन का चरण है, तो आहार नियोजन के जो चरण हैं ये सभी हैं, पहला भी है, दूसरा भी, तीसरा भी, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर उपरोक्त में से सभी। ओके, अगला प्रश्न है कि आहार नियोजन का उद्देश्य क्या है? तो आहार नियोजन का उद्देश्य होता है भैया परिवार को पौष्टिक एवं संतुलित आहार प्रदान करना, यानी कि आपके जितने भी फैमिली में लोग हैं, ठीक है, उनके लिए अच्छा खाना बनाना और मितव्ययता तथा साधनों का सदुपयोग, ठीक है, सही से उपयोग, जो भी आपके पास साधन है, संसाधन है, उनका सही से उपयोग। इसलिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा भैया, ठीक है, कौन सा, ए और बी दोनों सही उत्तर कहेंगे हम, सी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस अवस्था में स्त्रियों के संतुलित आहार में वृद्धि को अनिवार्य माना जाता है? तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए, इनमें सही उत्तर हो जाएगा शैशवावस्था में जरूरी होता है, ठीक है, किसमें हो, जरूरी होता है? चलिए एक मिनट, एक मिनट, हाँ शैशवावस्था में नहीं, हाँ ए नंबर सही उत्तर, गर्भावस्था तथा स्तनपान करने की अवस्था में, मतलब कि एक संतुलित और एक नियमित और एक अच्छा संतुलित भोजन की आवश्यकता होती है जब इस कंडीशन में महिलाएँ या फिर स्त्रियाँ होती हैं तो, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया भोजन के कार्यों का वर्गीकरण के अंतर्गत क्या आता है? मतलब कि भोजन के कार्यों का अगर वर्गीकरण किया जाए उसके अंतर्गत क्या आता है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो वो जो आता है वो है भोजन के सामाजिक कार्य, भोजन के मनोवैज्ञानिक कार्य, भोजन के शारीरिक क्रियात्मक कार्य, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है। अगला है कि कौन सा आहार नियोजन को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो वो है अध्ययन, ठीक है, बाकी ये सब आहार नियोजन को प्रभावित करने वाले तत्व हैं, ठीक है। अगला है कि संतुलित आहार में प्रयोग किया जाता है, संतुलित आहार में एक नियमित और संतुलित आहार में क्या प्रयोग किया जाता है? भाई वर्ग प्रयोग किया जाता है, समूह, तालिका, इन सभी का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि मान लीजिए कि कोई कोई प्राइमरी स्कूल में लिखा रहता है कि भाई सोमवार को तहरी बनेगी, मंगलवार को सब्जी चावल बनेगी, ठीक है, और बुधवार को आपका बनेगा दाल चावल, ठीक है, और बृहस्पतिवार को आपका बनेगा रोटी सब्जी। इस तरह नियमित और एक डेट फिक्स कर दी जाती है कि हाँ इस डेट को ये खाना बनेगा, ठीक है, वही की बात हो रही है, वही चीज़ की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आहार नियोजन करते समय निम्न में से किस बात का ध्यान रखना चाहिए? तो भैया इन सभी का याद रखना चाहिए, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आहार तालिका में वर्णित किया जाता है, क्या वर्णित किया जाता है भैया? चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। तो आहार तालिका में जो लिखा जाता है वो लिखा जाता है कि आहार में कौन-कौन से व्यंजन या भोज्य पदार्थ को शामिल किया जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। या एग्जाम्पल मैंने आपको प्राइमरी स्कूल का दिया, जिससे छोटे बच्चे जहाँ पर पढ़ते हैं वहाँ पर एक मतलब टेबल बना दी जाती है, लिखी होती है, दीवार पे बनी होती है कि इस डेट को और इस दिन ये चीज़ बनेगा, इस डेट को इस, ठीक है, डे को ये चीज़ बनेगी, तो वो लिखा रहता है, वही वाली बात हो रही है, ठीक है, आहार तालिका।
अगला प्रश्न है कि सुरक्षात्मक पौष्टिक तत्व माना जाता है कौन सा इन ऑप्शन में से? चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आप सभी को मालूम है इसका उत्तर दो। तो इन ऑप्शनों की बात करें तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइए अगर इसका उत्तर मालूम है तो। प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा खनिज एवं विटामिन, ठीक है। खनिज और विटामिन जो है ना ये <clears throat> सुरक्षात्मक पौष्टिक तत्व हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि संतुलित आहार होना चाहिए, ठीक है। तो संतुलित जो आहार होना चाहिए वो ठीक है, अपेक्षित ऊर्जा देने में समर्थ भी हो, आर्थिक स्थिति के अनुरूप भी हो, विभिन्न पौष्टिक तत्वों का उचित अनुपात में होना भी जरूरी है, इसलिए सही उत्तर उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। अगला है कि संतुलित आहार को प्रभावित करने वाला कारक कौन है? तो संतुलित आहार को प्रभावित करने वाला कारक जो है वो सभी हैं, लिंग भी, आयु भी, अवस्था भी, ठीक है, मतलब स्वास्थ्य भी, ठीक है। अगला है कि संतुलित आहार की विशेषता क्या है? तो संतुलित आहार की व्यवस्था ये, मतलब कि विशेषता ये है कि कैलोरी, प्रोटीन, खनिज लवण तथा विटामिन, ठीक है, ये विशेषता है। हरे पत्तेदार सब्जियाँ तथा कच्चे फल, कच्चा टमाटर, सलाद, नींबू, चुकंदर तथा गाजर, ये सभी हैं संतुलित आहार की विशेषताएँ, क्वालिटियाँ, इसलिए सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि डेली फूड गाइड में कितने समूह होते हैं? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, तो सही उत्तर हो जाएगा सात, ठीक है, डी नंबर। अगला है कि भारत वर्ष के लिए फूड गाइड में कितने समूह रखे गए हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी पाँच, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मांस, मछली, अंडे तथा दालों में सर्वाधिक कौन सा चीज़ मतलब सबसे अधिक क्या पाया जाता है, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, प्रोटीन पाया जाता है इन सभी में ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मात्रा में, ठीक है। दूध में सर्वाधिक कौन सा पौष्टिक तत्व पाया जाता है इन ऑप्शनों में से जो दूध होता है, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें दूध में सबसे अधिक कैल्शियम पाया जाता है, ठीक है, जिसको कैल्शियम की समस्या है फिर कैल्शियम की कमी वो दूध ले सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अनाजों में कौन सा सर्वाधिक पौष्टिक तत्व पाया जाता है? अनाजों में, तो अनाजों में जो सबसे अधिक पौष्टिक तत्व पाया जाता है, ठीक है, वो है कार्बोज, ठीक है, इन ऑप्शनों में से। अगला है कि वसायुक्त भोज्य पदार्थ किसके उत्तम साधन है, ठीक है, तो जिसके उत्तम साधन उसका नाम है, क्या नाम है उसका नाम है, चलिए कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर बताइए आप सभी, चलिए ये क्वेश्चन का बताइए उत्तर। अगला प्रश्न है कि नींबू, आंवला, टमाटर, अमरूद में से कौन सा पौष्टिक तत्व सर्व सर्वाधिक पाया जाता है? तो मतलब कि नींबू, आंवला, टमाटर, अमरूद में कौन सा पौष्टिक तत्व है जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है इन ऑप्शनों में से? तो वो है विटामिन सी सबसे अधिक पाया जाता है इन चीज़ों में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आलू, अरबी तथा शकरकंद में कौन सा पौष्टिक तत्व अधिक पाया जाता है? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें इन सभी में जो पाया जाता है सबसे ज़्यादा वो है खनिज लवण पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया गुड़ तथा शक्कर को किस वर्ग में रखा गया है, ठीक है। तो गुड़ और शक्कर को जिस वर्ग में रखा गया उसका नाम है पंचम वर्ग, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि गेहूं के भ्रूणपोष में अधिकांश मात्रा में क्या पाया जाता है? तो गेहूं के, ठीक है, भ्रूणपोष में अधिकांश में जो सबसे ज़्यादा चीज़ पाई जाती है, ठीक है, वो है स्टार्च, ठीक है। अगला है कि धान के कुट जाने से कौन से पौष्टिक तत्व तो नष्ट हो जाते हैं, ठीक है, जिसको आप लोग धान के बाद आप लोग चावल निकालते हैं नहीं, वही प्रोसेस बोल रहा है कि धान के कुट जाने के जाने से कौन से पौष्टिक तत्व का नष्ट हो जाता है, तो उसका नाम है थायमिन, ठीक है, निकोटिनिक एसिड, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि गेहूं में कौन सा अमीनो एसिड का अभाव होता है? तो गेहूं में जिस अमीनो एसिड का अभाव होता है उसका नाम है लाइसिन, ठीक है, डी नंबर सही उत्तर। अगला कि गेहूं में कितने प्रोटीन होती है? तो गेहूं में प्रोटीन जो होती है कितनी मात्रा में होती है इन ऑप्शनों में से, तो वो होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, 9 से 12 प्रतिशत, ठीक है, इन ऑप्शनों में से। अगला कि बाजरे में कितनी मात्रा में वसा होती है? तो बाजरा जो आप लोग पुराने लोग जानते होंगे, तो बाजरा में जो आ, मतलब कि वसा की जो मात्रा होती है आ, वो होती है पाँच से छः प्रतिशत, ठीक है, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि दालों में कौन सा अमीनो एसिड नहीं होता है, बाकी सब होते हैं, ठीक है, कौन सा नहीं होता है तीन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो दालों में जो अमीनो एसिड नहीं होता है वो है, ठीक है, मेथियोनिन, ठीक है, मेथियोनिन, मेथियोनिन, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि दालों में कौन सा विटामिन नहीं होता है, दालों में कौन सा विटामिन नहीं होता है, ठीक है। और कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि दालों में कौन सा विटामिन होता है, तो आप लोग जानते हैं, ठीक है, विटामिन सबसे ज़्यादा पाया जाता है दालों में, ठीक, क्या चीज़, ऐसा प्रश्न हो सकता सकता है कि दालों में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, तो वहाँ पर आप सिलेक्ट करते हैं, क्या सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, बताइए कमेंट सेक्शन में क्या सिलेक्ट करते हैं आप सभी। विटामिन है तो सिलेक्ट करते हैं, लेकिन यहाँ क्वेश्चन कह रहा है कि दाल में कौन सा विटामिन नहीं होता है, ठीक है, तो वो है विटामिन। चलिए कमेंट सेक्शन में आप इसका उत्तर बताइए, कौन सा विटामिन होगा, बताइए, देखते कितने छात्रों को मालूम है। अगला प्रश्न है, जो सोयाबीन आप लोग खाते हैं, सोयाबीन में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है? तो सोयाबीन में 35 से 40 प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला है कि सोयाबीन में वसा की मात्रा कितनी होती है, ठीक है, कभी-कभी प्रोटीन वाली बात आ जाती है तो प्रोटीन भाई बहुत सारी चीज़ों में पाया जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अब ये प्रश्न कह रहा है कि सोयाबीन में वसा की मात्रा कितनी होती है, तो सोयाबीन में जो वसा की मात्रा होती है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कई बार पूछा जा चुका क्वेश्चन है, सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, इसमें 17 से 22 प्रतिशत पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सोयाबीन में कार्बोज कितनी मात्रा में पाया जाता है? अभी तो वसा की बात हो रही थी, अब कार्बोज कितनी मात्रा में पाया जाता है, इनमें से एक प्रश्न फंसेगा पक्का, 20 प्रतिशत, ठीक है। शर्करा युक्त सब्जियों के वर्ग में कौन सी सब्जी नहीं आती है? तो जो नहीं आती है उसका नाम है, ठीक है, परवल, तो आपने नाम सुना होगा ना, यहाँ पर परवल लिखा लेकिन यह है परवल, ठीक है। अगला कि साधारण तौर पर लोग कितने ग्राम शर्करा युक्त सब्जी का प्रतिदिन उपयोग करते हैं, ठीक है, साधारण तौर पर, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन याद रखेंगे, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, 200 ग्राम।
अगला कि आम, बेर, ठीक है, खुबानी किस वर्ग के फल हैं, ठीक है, तो ये जो जिस वर्ग के फल हैं वो आपको बताना है। तो ये सब बीज युक्त फल है, किसमें सब बीज पाई जाती है, ठीक है, बीज जिसको बिया बोलते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अंगूर, शरीफा, स्ट्रॉबेरी किस वर्ग के फल हैं, ठीक है, तो ये सब जो फल हैं ये सब पुंज फल हैं। कौन से? पुंज फल। अगला है कि फलों में कितने प्रतिशत भाग अभोज्य होता है, कित फलों में जो फल होते हैं उसमें कितने प्रतिशत जो भाग होता है वो अभोज्य होता है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, अभोज्य मतलब आप सभी जानते हैं, कोई बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, उनतालीस प्रतिशत। अगला कि केला में कार्बोज की मात्रा कितनी मात्रा, मतलब कि कार्बोज की मात्रा कितनी होती है, तो केला में जो कार्बोज की मात्रा होती है वो होती है तेईस प्रतिशत। अगला है कि सेब में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, वैसे आपको कॉमन क्वेश्चन तो जानना भी चाहिए। तो सेब में इन ऑप्शनों में से जो प्रोटीन पाई जाती है उसका जो प्रतिशत है वो तीन, ठीक है, इन ऑप्शनों में से। अगला है कि दालों तथा बीजों में कितनी प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है, तो दालों तथा बीजों में जो प्रोटीन पाई जाती है इन ऑप्शनों में से वो पाई जाती है अट्ठारह से अट्ठाईस प्रतिशत, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि दस ग्राम तिलों में कितना लौह लवण होता है, ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, दस दशमलव पाँच ग्राम। अगला प्रश्न है भैया कि दस ग्राम मूंगफली में कितनी प्रोटीन होती है, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे भैया कि ठीक है, छब्बीस दशमलव सात मूंगफली, दस ग्राम मूंगफली में थायमिन की मात्रा कितनी होती है, ठीक है, तो थायमिन की मात्रा होती है, ठीक है, जीरो दशमलव, ठीक है, नाइन जीरो, ठीक है, मिलीग्राम। अगला है कि सौ ग्राम मूंगफली में वसा कितनी पाई जाती है, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि इसमें पाई जाती है चालीस पॉइंट वन ग्राम, ठीक है, ठीक है, एक ग्राम चालीस दशमलव एक ग्राम। अगला है कि दस ग्राम मूंगफली के दूध से दही में प्रोटीन की कितनी मात्रा होती है, दस ग्राम मूंगफली के दूध से दही में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि भैया तीस ग्राम होती है, ठीक है। लाल जो मिर्च होती है उसमें कितनी प्रतिशत वसा पाई जाती है, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन सही उत्तर हो जाएगा बारह, ठीक है, बारह प्रतिशत पाई जाती है। नमक में कितनी मात्रा में सोडियम क्लोराइड होता है, ठीक है, तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर सत्तानबे से निन्यानवे प्रतिशत। भोजन का कार्य नहीं है, तो भोजन का जो कार्य नहीं है इन ऑप्शनों में से वो है मानसिक कार्य, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शरीर में शारीरिक कार्य, शरीर में शारीरिक कार्य, ठीक है, ऊर्जा प्रदान करना होता है, शरीर की प्रतिरोधक क्षमता का विकास करना होता है, टूटी फूटी जो हमारी हड्डियाँ होती हैं उनका मरम्मत करना होता है, ठीक है, ये सभी काम होते हैं शरीर में शारीरिक कार्य, ठीक है। शरीर में पाए जाने वाले सुरक्षात्मक, ठीक है, सुरक्षात्मक भोजन तत्व, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भाई खनिज भी है, विटामिन भी, प्रोटीन भी, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला है कि ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य तत्व हैं, तो इसका प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, उपरोक्त में से सभी।
नहीं सॉरी सॉरी ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य पदार्थ की बात हो रही है, ठीक है। तो ऊर्जा प्राप्त उत्पन्न करने वाले भोज्य पदार्थ है उपरोक्त में से सभी, और शरीर में तंतुओं का निर्माण करने वाले पौष्टिक तत्व कौन से हैं, ठीक है, वो हैं खनिज लवण, प्रोटीन, जल, इसलिए सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा। ओके, इसी तरह आगे भी प्रश्न आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे आप आएंगे तो आगे वाले जितने भी प्रश्न हैं उसके सामने उसका उत्तर लिखा है। तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको Telegram व्हाट्सएप दोनों पे दे देंगे, तो वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिएगा। बाकी लगभग लगभग जो ऊपर भी मैंने बताया उनका सबका उत्तर मैंने बता दिया। अब बाकी जो नीचे प्रश्न आ रहे हैं इन सभी का उत्तर उसके सामने लिखा है, आप तैयार कर लीजिएगा। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे और ये पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पर मिल जाएगी, ठीक है। करीब करीब डेढ़ सौ से भी अधिक इस वीडियो में क्वेश्चन थे। जय हिंद।